शिरी शिवाज नमस्तु भिहम पुझ्य गुरुजी के उपाई जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के गंटे को अवश्य दबाएं एक बहुत सुन्दर बात है अपनी जिन्दगी में इसको जरूर उतार कर रखना कि शंकर के मंदिर में जाकर आप जल चड़ा रहे हैं शंकर के मंदिर में जाकर आप दूद चड़ा रहे हैं शंकर के मंदिर में जाकर आप पूजा कर रहे हैं और शंकर जी आपकी नहीं सुन रहे तो जरूर अपनी सेवा में कमी होगी शिव देने में कमी नहीं रखता कमी अपनी सेवा में हूँ कई कई लोग कहते है हम संकरजी के इराधना करते हैं हम पूजन करते हैं मैं तो 33 साल से बेल पत्र चड़ा दी मैं तो 33 साल से जल चड़ा रही हूँ मैं इतने समय से भघवान के खलती तुमारी है जब दस दिशाओं को भगवान संकर ने बाटा और संकर भगवान ने दस दिशाओं को बाटा तो दस दिशाओं का आधिपत्य बनाया है कि कौन सी दिशा में कौन सा देवता इसका आधिपत्य रखेगा कौन से देवतां यहां पर निवास करेंगे किसका आदिपत्य इस दिशा में होगा पूरग, पश्चीम, उत्तर, दक्षिन ये चारो दिशा सामने आकर खड़ी हो गई भगवान शंकर के सामने भगवान शिव के सामने खड़ी है चारो दिशा दीरे दीरे करते इशान वायब्य ये भी आकर खड़ी होगा दसो दिशा शिवरी के सामने थी दसो दिशा सारी की सारी दिशाएं सामने आकर जब खड़ी होई केवल एक दिशा एसी थी दक्षिन जो भगवान शंकर का इस्मन कर रही थी भगवान शंकर के स्वरूप का अनमोदन कर रही थी केवल दक्षिन दिशा कई लोगों के मन में प्रिश्ण है जीवन से होगा साय और जितने लोग टीवी पर सुन रहे हैं अहएं मोभाईल पर सुन रहे हैं कथा को यूटूब फेसबुक अक्र आपके भूसम मन में यह प्रश्णा आया होगा कभी जिंदगी में तो आया होगा कि संकरजी की जलाधारी उत्तर में क्यों होती है कभी तो जीवन में प्रश्णा आया होगा आपके भी कि सब शंकर जी के मंदिर में शंकर जी की जलाधारी उत्तर की क्यों होती है कि किस लिए महाराजी केवल एक दिशा इसी है दक्षिन जो दिशा भगवान शंकर का गुणगान कर रही है भगवान शंकर का समर्णक कर रही है तारी दिशाएं आपस में चर्चा कर रही थी कि दक्षिन जिशा स्चिव की अराधना कर रही है शंकर कर निशा भी पर उत्तर जो दिशा थी वह खड़ी होकर दक्षिन दिशा की और हसने लगी सारी दिशाएं होता है जब दस फ्रेंड दस सहेलियां सरल भाषा में समझी है इसको दस फ्रेंड दस सहेलियां एक जगहा पर इखटी हुई और एक सहेली अकेली वेट कर माला जपे नाम जपे या हैंडसेक मुवाइल चलाए या फोन पर लगी रहे या बात करे तो जितनी जो सहेलियां होंगी न फिटोली तो करेंगी न दक्षिन दिशा को देखकर उत्तर दि फिटोनिया करने लगी हसने लगी भगवान शिव की अराधना में दक्षिन लगी हुई थे पूरव और पश्चिम ये दो दिशा एसी थी जिनको बहुत अभीमान था बहुत अभीमान था इनोंने तो पहली सोच लिया था कि सर्वदेव हमारे आधीन पूरव और पश्चि ने अवारे आदीने तो हम क्यों जपें हम क्यों इस्मर्ण करें पूरव और पश्चिम बेठे रहे एक सिंपल भाव में बेठे भी रहोना मत हसो मत थिटोली करो तो भी चल जा पर उत्तर थिटोली और उत्तर दिशा ने जैसे थिटोली करी शब्दों के बान कहना दक्षि दक्षिन दिशा कर रही थी जिसके स्वामी है यमराज है कि जब करी है कि दक्षिन दिशा ने एक बार हाद जोड़कर कहा उत्तर है कि शांत रहिए अगर मैं शिवा रादना कर रही हूं तो क्या दिक्कत है उत्तर ने फिर कोई सब्द कहा इतने में जिस संकर की अरादना दक्षिन दिशा कर रही थी शिव को क्रोध आ गया और किसी की तफसाधना में भजन में कीर्टन में अगर आप अर्चन उत्पन करते हो तो जो जब तब कर रहा है उसको कष्ट नहीं होगा जिसका भजन कर र रहा है जिसका नाम जपा जा रहा है तष्ट उसको होगा कि दक्षिन में तो केवल एक बार मना कर दिया कि मत बोल मत कर पर उत्तर नहीं मानी तब दक्षिन उसी समय पर मोन हो गई अराधना में डूब गई शंकर भगवान जैसे ही एक लिंग रूप में प्रगट हुए जाम ने उत्तर दिषा घातित होने लगा जल ले लग्या है जमा मांगि उसने दक्षिन दिशा से कर्पा करो तब दक्षिन में जल का पात्र लेकर शंकर के शीवलिंग पर चड़ाया इस जल उत्तर की ओर गया तब उत्तर की ज्वलंता समापत हुआ गया मता दक्षिन दिशा ने बर मांग लिया शंकर जी से भोले ना आपने मेरी आज कामना पूर्ण करी मेरी सक्खी को बचा दिया कृपा करिए शंकर भगवान ने कहा सुनो दक्षिन दिशा तुँमारा पती यमराज तुम्हारे साथ मेरे रेता है। तुम दक्षन दिशा की मालकिन हो। और यमराज तुम्हारे स्वामी है। यह पूरै पश्चिम, उत्तर। यह तीम दिशा में जो शंकर की अराद न करेगा। संकर तभी उसकी कामना पून नहीं करेगा जो लो दक्षिन दिशा में बेढ कर शिव का जालाधारी उत्तकी हो और लो दक्षिन données समें बेढ का यदि एक लोटा पानी भी चड़ा देगा संकर उसकी कामना फून कर देगा अभिकत यह अर्डी पड़ी एक है कि संकर जी के मंदिर में भी पंडी जी पूजन कराने बेट तो पूरब का मूँ करो पर दक्षिन में नहीं करने दक्षिन में बेटने नहीं करता पर दक्षिन की और बेटकर एक लोटा पानी भी चड़ाया है अब दिक्कत यह है कि कई लोग तो पूजन करते भगवान नहीं सुनता तो दिसा एकले पहले कौनची वेठी थी इत्ते दिनों से किस दिसा में मूर अकर पानी चड़ाया वह बता हमको पहले संकर जी ने नहीं सुना थोड़ा बड़ा यावाज गला अगर शिवजी ने नहीं सुना आपका तो क्यों नहीं सुना कारण क्या है वो तो जानों पहले कि क्या कारण है कि पानी चड़ा रहे हो मंदिर में बहुत भीड़े इधर खड़ी हो गई उदर खड़ी हो गए इधर खड़ी हो गए इधर खड़ी हो गए इधर खड़ी हो गए तो जो शास्त्र में दिशार कही गई है शास्त्र में जो वर्णन किया गया है कि उत्तर की और भगवान का अगर जल जा रहा है तो दक्षिन की और बेट कर एक लोटा पानी भी चड़ाया है शंकर उसे स्विकार कर लिया शंकर में स्विकार